कल सैदाबाद पोलिस शेशन लिमिट में तेलंगाना में कुछ लोग तेलंगाना एवं भारत देश का वाता वरण खराप करने का एक शडियंतर रच रहे थे एक स्लामिक एक आरगनेशन है वहादेव कुछ नाम है उस आरगनेशन का और मौलाना नसुद दिन के कुछ रिलेट हुए है उनकी कोई लड़किया है यानि एक लेडिस की एक टीम है वो लोग दूसरा कारिकरम बोलकर पुलिस से पर्मिशन सैदाबाद शेत्र में पर्मिशन लिए और मीटिंग में सुप्रिम कोट का जो फैसला आया राम मंदिर को ले लेकर उसके खिलाफ उन्होंने मीटिंग की और उनका नारा था कि हम बाबरी मजजिद बनाएंगे और राम मंदिर तोड़ेंगे लाठी गोली खाएंगे राम मंदिर तोड़ेंगे और बाबरी म साब ने आश्वसंद दिया कि उनके उपर एफायर करेंगे और मुझे पता चला कि उनके उपर एफायर साधाबाद पॉलिशन में हो चुका है साथ ही साथ असुद्धिन ओवेसी का भी एक ट्वीट है इससे पहले भी अयुद्या सुप्रीम कोट एक फैसले के बाद में हसुद्धिन ओवेसी भी एक सबा लगाकर पब्लिक को भढ़काने का उसका पुरा का पुरा प्रैत्न था तो जब ये लोगों के उपर देश द्रोही केस बुक हो सकता है जो महिलाएं राम भगवान के प्रती गलत शब्दों का उप्योप करें और अन इसके उपर भी मैं डिमैंड करना चाता हूं कि उसके उपर भी एफाइर हो कमिशर्म मुक्ह मंतरिसे मैं चांगा तिलंगा ना के कि आसब दिनोवी सीके उपर भी एफाइर हो आज ऐद्या का फैसला आने के बाद में हिंदू और मुसल्मानों में जो नफ्रत का जो महोलता आज बिल्कुली खतम हो चुका है आज एक अच्छा भायचारा प्रकट हो रहा है सब लोग मिल जुलकर आयोध्या में भव्य राम मंदिर की स्तापना के लिए आज सब लोग मंतन कर रहे एक तरफ आयोध्या का मुसलमान और भारत देश का मुसलमान और दूसरी तरफ ये तल कि जब तक OVCJ से लोग भारत देश में रहेंगे भारत देश में कभी भी हिंदू और मुसलमान मिलके नहीं रहेंगे मैं यह सब निविदन करना चाहता हूँ